Hi friends, welcome to the game which you enjoy the most. Recently पिछले चार पाँच साल से जो इंट्रोडक्टरी स्कॉच सेगमेंट है या यूँ कहें स्कॉच सेगमेंट है वो इंडिया में फ्लरिश कर रहा है, ग्रो कर रहा है, नई नई ऑप्शंस आ रही हैं। और अगर बिल्कुल इंट्रोडक्शन की बात करें स्कॉच विस्की की तो तीन विस्कीज़ सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं। एक उनमें से आती है आपकी जो सिक्सटीज़ और फिफ्टीज़ के ज़माने से छाई हुई है, आपको हर पुरानी मूवी में भी दिख जाएगी, that is VAT 69। दूसरी है आपकी पासपोर्ट स्कॉच। तीसरी जो सबसे फेमस विस्की है वो है
Today the player of the game is William Lawson's blended Scotch whisky.
Right,
और इसकी जो पॉपुलैरिटी बनी है वो वर्ड ऑफ माउथ से और दूसरा इसकी अवेलेबिलिटी से।
बिल्कुल सही कहा इन्होंने कि वर्ड ऑफ माउथ से इस विस्की ने अपना नाम कमाया है। As the name of the brand suggest William Lawson, तो इसके फाउंडर का नाम भी है विलियम लॉसन्स। वो एक no nonsense kind of a person थे। उनके अकॉर्डिंग स्कॉच का मतलब बात की बातें, स्मोकीनेस, और ये उन्हें लगता था स्मोकीनेस वगैरह स्कॉच का पार्ट नहीं हो सकती। उनके अकॉर्डिंग था स्कॉच मतलब gullible, smooth, easy to drink. तब उन्होंने इस तरह के ब्लेंड को जन्म दिया और 1849 से इसकी लेगेसी चलती आ रही है, बट इसे करंटली ओन करता है Bacardi group.
William Lawson launch हुई थी 1969 में और हाँ, as a brand, और इसके ब्रांड की वजह से ही इसे गोल्ड अवार्ड भी मिला हुआ है।
बिल्कुल as a as a brand William Lawson register हुआ था 1969 में। बिल्कुल इसके ब्रांड ब्लेंड की वजह से इसे गोल्ड अवार्ड और काफ़ी सारे अवार्ड से नवाजा गया है, जिसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। जैसे कि हमारे यहाँ इंपीरियल ब्लू, उसके एडवर्टीजमेंट्स काफ़ी फेमस है, काफ़ी इंटरेस्टिंग और फनी एडवर्टीजमेंट्स होती हैं। ठीक इसी तरह विलियम लॉसन्स भी अपनी एडवर्टीजमेंट के लिए काफ़ी फेमस है और इवन इन, इनका जो Instagram पेज है वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अगर आप चाहें तो उसे एक लुक दे सकते हैं।
अब चलते हैं बॉटल के ओवरव्यू पे, बॉक्स ओवरव्यू पे।
बिल्कुल चलिए। So first we have a look at the box. अगर हम बॉक्स की बात करें, for the price it is an amazing quality of box. काफ़ी अच्छा डिज़ाइन भी है, यूनिक है, देखते ही पता चल जाता है कि ये विलियम लॉसन्स की बॉटल है। ऑब्वियसली क्रेडिट गोज टू ये जो ब्रांडिंग इन्होंने बड़ी बड़ी करी हुई है with interesting black and white font, और विलियम लॉसन का सिग्नेचर भी आपको यहाँ पर दिख रहा है। ये वैसे तो स्कॉच है but it is bottled in India at Mysore. और अगर हम वैसे मेंशन करें तो generally it comes from the Glasgow and Macduff, as mentioned here on the box itself. You can see कि ये दो डिस्टिलरीज के थ्रू आती है, that is Glasgow and Macduff. Macduff से हमें इसकी सिंगल मॉल्ट मिलती है और उसके बारे में हम आगे बात करेंगे कौन सी सिंगल मॉल्ट यूज हुई है इसमें। और यहाँ पर कुछ अवार्ड्स भी मेंशन किए गए हैं, so if you want you can have a look at it.
मॉन्डे सिलेक्शन में भी इसको 2009 में it has been awarded and even world whisky awards में भी it has been awarded in 2009। Lot of awards, और एक अवार्ड हमने पहले भी मेंशन uh, कर चुके हैं। अब चलते हैं हम इसके Bottle Overview पे और देखते हैं क्या खास है इसमें। अगर मैं इसकी बॉटल की बात करूँ, समहाउ मुझे पता नहीं क्यों ब्लैक एंड वाइट uh, की जो बॉटल है उसकी याद आ रही है। I like the bottle design, simple है, एलिगेंट है, it has a long neck as well. और इसके अगर हम प्राइस की बात करें for a 750 M L bottle in Delhi that is 1350 rupees. Interestingly M R P इसका 1400 था, बट जब मैं इसे लेने गया तो पता चला कि it has a price drop of 50 rupees, तो which is obviously a good thing. और अगर हम इसके एबीवी की बात करें it is 42.8%। अब चलते हैं हम इसकी पोरिंग पर और देखते हैं क्या खास है इसमें। Let's play the game.
एक चीज़ और है, इसमें बॉटल का कलर काफ़ी डार्क है, हो सकता है आर्टिफिशियल कलर कम यूज़ हुए हो।
हम्म, बिल्कुल। और I think आपकी ये जो बात है, जो एक्सपेक्टेशन होती है डार्क बॉटल से, वो कहीं ना कहीं सच होती दिख रही है। ऐसा लग रहा है कि इसमें लाइट कलर है। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि it is a blend of around 30 whiskies and majority जो इसमें सिंगल मॉल्ट यूज़ हुआ है that is coming from the Macduff distillery, जैसे कि हमने आपको अपने Bottle Overview में भी बताया था या शायद बॉक्स ओवरव्यू में। और उस सिंगल मॉल्ट का नाम है ग्लेन डेवरन। तो अगर आपको ये विस्की पसंद आती है और आपको सिंगल मॉल्ट्स पसंद है and if you get a chance तो आप वो वाली सिंगल मॉल्ट भी ट्राई कर सकते हैं।
ट्राई कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं।
अब चलते हैं हम इसकी नोजिंग पर और देखते हैं क्या खास है इसमें। Very mellowed on the nose, कोई एज सच कोई बर्न या बिल्कुल भी स्ट्रॉन्ग नहीं लग रही। Very fruity on the nose I would say. Fruits में अगर स्पेसिफिकली मैं बात करूं, banana, vanilla essence and no smokiness at all. तो यानी कि जो लोग ये कमिट करते हैं कि ये सोचते हैं कि यार स्कॉच में जैसी उनकी डेफिनेशन थी विलियम लॉसन की कि स्मोकीनेस नहीं होनी चाहिए, तो एज सच इसमें कोई स्मोकीनेस है भी नहीं अभी तक नोज पे। तो अब देखते हैं पैलेट पे ये क्या कमाल करती है और इसके कलर और टेस्टिंग के लिए चलेंगे हम फादर साहब के पास।
कलर तो इसका लाइट गोल्ड है, बाकी टेस्ट देखते हैं।
बिल्कुल लाइट गोल्ड। चलिए, क्योंकि ये स्कॉच है तो ऑब्वियसली इसे एज कराया गया है मिनिमम 3 इयर्स के लिए।
Very buttery and smooth,
okay,
fruit, fruity feel हुई है और कीवी का बहुत अच्छा टेस्ट आया है।
Kiwi fruit, okay,
ड्राई फ्रूट्स का फ्लेवर आ रहा है और स्पेशली वॉलनट, अखरोट, अखरोट, हाँ, और कोई हार्शनेस नहीं, कोई स्पाइसीनेस नहीं है, बहुत स्मूथ है।
ओके, वॉलनट, ओके, कुछ नहीं है। शायद इसीलिए ये इतनी पॉपुलर है, वो वर्ड ऑफ माउथ इसीलिए मिला है क्योंकि जैसे कि हम जानते हैं कि इंडियन पैलेट को ना फ्रूटी और एकदम स्मूथ विस्की ज़्यादा पसंद आती हैं।
हमारे व्यूअर्स ने बहुत डिमांड की ना इसकी भी,
बिल्कुल, और ये वाकई आई थिंक बहुत अच्छा एक ब्लेंड है जो आया हमारे आगे,
मतलब वर्थ है भाई।
वर्थ है।
जिस सेगमेंट में ये है उसमें तो इसने मतलब समझ लो धूम ही मचा दी, समझ लो।
हम्म, अच्छा, इतनी बढ़िया लगी आपको।
हाँ,
और अगर हम बात करें अब इसकी रेटिंग की,
रेटिंग मैं इसको 8.5 दूंगा।
8.5, सो आई थिंक रेटिंग जो 8.5 इसे मिली है वो बहुत बहुत अच्छी रेटिंग है। क्यों?
एक चीज़ और कहूँगा मैं, इसको ऑन द रॉक्स और नीट भी पी जा सकती है,
हम्म, अच्छा, तो आपका ये सजेशन है कि कोई और चीज़ मिक्स करने की।
ज़रूरत ही नहीं है, इतनी फील अच्छी आ रही है इसकी।
तो आई थिंक, uh, जो बिगनर्स हैं, जो पहली बार पी रहे हैं, जो, uh, ज़्यादा ये नहीं कि सिंगल मॉल्ट पे चले गए या महंगी पे चले गए, तो अगर इस बजट सेगमेंट में जैसे,
इस सेगमेंट में तो बहुत बढ़िया है ये,
तो मतलब जैसे कोई अगर स्टार्ट करना चाहता है तो उसके लिए एक अच्छी विस्की हो सकती है।
श्योर।
Do follow us on Facebook, Instagram and Twitter. Remember, drinking is not just about the glass but the कला है।
class पीना भी एक।
Till then, cheers.
Till then, cheers.
I'm colder. You getting nothing, Joker.
Get down.